प्रश्नावली 4.2 आज के इस वीडियो में पूरी ख़त्म करने वाले हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो हमने पहले के दो सवाल हैं वो लिख लिए हैं, तीन सवाल और हैं इसके, फिर दो से लेके छः तक हम बगल में लगाए दे रहे हैं, यानी कि हम पूरी प्रश्नावली खत्म करने वाले हैं, ठीक है। और हम आपको बताना चाहते हैं जो बच्चे कमज़ोर हैं मैथ में, समझ में नहीं आता है क्योंकि उनसे गुणनखंड बनता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, पहले सवाल में गुणनखंड आपको सिखा देंगे इस सवाल में, ठीक है। फिर अपना थोड़ी स्पीड बना देंगे और प्रश्नावली खत्म कर देंगे। और आप लोगों को हम कहना चाहते हैं भाई साहब, अगर आपसे वाकई में मैथ नहीं बनती है तो भाई साहब बने रहिए, आपको प्यार हो जाएगा मैथ से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, बकवास करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ पर पहला सवाल क्या लिखा हुआ है, x square minus three x minus ten. यहाँ पे हमें क्या हल करना है, गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात करना है। मूल या शून्य कह दे मतलब वही है। इसके अपन हल करेंगे, x के दो मान आएंगे, वही आपके मूल हैं, ठीक है। तो गुणनखंड करने का जो तरीका होता है बिल्कुल सरल तरीका हम लेकर आए हैं आपके लिए। तो सबसे पहले स्टेप वन में क्या होता है कि एक्स स्क्वायर का गुणांक देखा जाता है, यानी कि बगल वाली संख्या। यहाँ पर क्या है, एक है, कुछ नहीं है तो एक तो रहती ही है बगल में, ठीक है। एक का गुणा करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर आप ये देखेंगे एक का गुणा किससे किया जाता है, इस अचर पद से, यानी कि लास्ट वाली संख्या से किया जाता है। तो आपको मन में या रफ में दस इस प्रकार से लिख लेना है। फिर दूसरी स्टेप क्या होती है, ये वाला चिन्ह देखा जाता है, काय का है, माइनस का है, ठीक है, यानी घटाने का। और इस x का गुणांक देखेंगे क्या है, तीन है, यानी घटाने से तीन चाहिए। इसका मतलब क्या है आप समझो, यानी कि मन में आपको सोचना है कि हमें ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है जिनका हम आपस में गुणा कर दें तो कितना आ जाए, दस आ जाए, और उन्हीं दो संख्याओं को आपस में घटा दें तो कितना आ जाए, तीन आ जाए। मैं क्यों बोल रहा हूं घटाने पर, क्योंकि इस चिन्ह को देखकर घटाने से तीन, ठीक है। तो कैसे ढूंढेंगे, बिल्कुल सिंपल है। देखो आपको क्या करना है, इस दस का फैक्टर कर देना है। क्या कर देना है, इस दस का फैक्टर कर देना है। तो जब आप करेंगे तो क्या आएगा, दो पंचे दस और पाँच कम पाँच। तो अगर हम क्या करें, अगर हम क्या करें, पाँच में से दो घटा दें तो तीन आ जाएगा, और इनका अगर हम गुणा कर देंगे तो दस आ जाएगा। तो हमें वो दो संख्या मिल चुकी हैं, पाँच और दो, वो दो संख्याएं हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ढूंढेंगे फैक्टर करके, धीरे धीरे आपसे बनने लगेगा, बिल्कुल आपको टेंशन मत लेना, ठीक है, क्योंकि आप मुझसे पढ़ रहे हैं भाई साहब। तो आपको क्या करना है, इस एक्स स्क्वायर को जहीं का तहीं लिख देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, माइनस है तो माइनस लगा दो, इस थ्री के जगह आपको लिखना है पाँच माइनस दो। अब आपको पता है पाँच माइनस दो का मतलब क्या कहलाता है, तीन। तो इसी प्रकार से आपको लिखना है जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। इसके बाद क्या है, एक्स तो एक्स लिख लो, माइनस है तो माइनस टेन है तो टेन बराबर जीरो। अब आपको क्या करना होता है, इस एक्स स्क्वायर का गुणांक जो एक्स स्क्वायर है वो आप क्या करेंगे, जहीं का तहीं लिख देंगे। क्या करेंगे, जहीं का तहीं लिख देंगे। फिर आपको क्या करना है, इस माइनस का पाँच के साथ गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस पाँच हो जाएगा, और माइनस पाँच का गुणा एक्स से करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस पाँच एक्स हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, इस माइनस का माइनस दो से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का दो हो जाएगा, और प्लस दो का एक्स में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस दो एक्स हो जाएगा। ठीक है, ये आप लोगों को आता होगा, है ना। इसके बाद क्या करेंगे, ये माइनस है तो माइनस, टेन है तो टेन बराबर जीरो हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दो दो का इस प्रकार से आपको इस प्रकार से जोड़ा दिख रहा होगा। तो अब जो तीसरी स्टेप है वो ये है कि हमें कॉमन लेना है, कॉमन लेना आना चाहिए। तो सबसे पहले देखो कॉमन लेना आपको सिखाएं, इन दोनों में पहले कॉमन लेंगे फिर इन दोनों में कॉमन लेंगे। तो देखो एक्स कॉमन आएगा यहाँ पे या कोई संख्या कॉमन आएगी, इसका मतलब क्या होता है पहले आप समझो। देखो अगर दोनों तरफ एक्स है तो एक्स कॉमन आ जाएगा, अगर दोनों तरफ कोई ऐसी संख्या कॉमन आती है जो दोनों तरफ दोनों संख्याओं को काट दे, जैसे यहाँ पर हम आगे बताएंगे, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं एक्स दोनों तरफ है तो हम क्या करेंगे, एक्स को कॉमन ले लेंगे। क्या कर लेंगे, एक्स को कॉमन ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। तो देखो एक्स स्क्वायर का मतलब कहलाता है एक्स इंटू एक्स, यानी कि यहाँ पर दो एक्स छिपे हुए हैं यहाँ पर, तो एक एक्स को बाहर निकाल लिया तो अंदर एक एक्स तो बचेगा ना भाई मेरे। इसके बाद क्या है, माइनस है तो माइनस लगा दो, पाँच है तो पाँच। अब ये एक्स नहीं आएगा इधर पे क्योंकि हमने एक ही एक्स था इधर और बाहर निकाल लिया यहाँ पर। अब इसके बाद क्या है, प्लस है तो यहाँ पे प्लस लगा लेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे x कॉमन नहीं आएगा इन दोनों में, क्योंकि यहाँ पर तो x है लेकिन यहाँ पर x नहीं है, तो x कॉमन नहीं आएगा। अब देखेंगे संख्या कोई कॉमन आ रही है तो यहाँ पर देखेंगे दो कॉमन अपन ले सकते हैं, दो संख्या कॉमन ले सकते हैं। कैसा वो दो का क्या है, कैसे आएगा कॉमन, क्योंकि दो कम दो, दो पंचे दस, तो हमें ऐसी संख्या कॉमन लेना जो दोनों को काट दे। तो क्या करेंगे अपन, दो कॉमन ले लेंगे, तो क्या बचेगा यहाँ पे, दो कम दो और एक्स है तो एक्स लिख दो, माइनस है तो माइनस, दो पंचे दस। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको पता है एक लिखो चाहे ना लिखो कोई दिक्कत नहीं, जैसे हमने आपको यहाँ पे समझाया था। तो आपको अगर आप समझें बात को मेरी, तो अगर ये दोनों चीज़ सेम आ जाए आपकी, तो मान लेना हमारा जो पूरा गुणनखंड है वो अपन ने ठीक किया है। तो अपन क्या करेंगे, जो दो में से सेम आया उसको एक बार लिखा जाता है इस प्रकार से, और फिर एक बार जो बाहर वाली चीज़ आई है एक्स प्लस दो, ये वाला चीज़ आपको लिख लेना है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, एक और चीज़ करना है, यहाँ पे यदि लगाना है, लिखना है x माइनस पाँच बराबर जीरो, तो x बराबर पाँच। ये आपके क्या है, मूल हैं। ये पहला मूल है, दो मूल, एक और मूल निकलेगा। यहाँ पर भी आपको इसी प्रकार से लिखना है, यदि x प्लस दो बराबर जीरो, यहाँ पर हम आपको बता दें क्या हो जाएगा, x बराबर माइनस दो हो जाएगा, पचहत्तर करेंगे तो ये आपके मूल हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हैं अतः लगा के, अतः इस क्या लिखेंगे, अतः इस द्विघात समीकरण के मूल क्या लिख देंगे, क्या क्या आए हैं, पाँच और माइनस दो हैं, ये आप लिख सकते हैं, ठीक है, ये उत्तर हो जाएगा। इसके बाद हम इसको देखेंगे, ये बेहद ही सरल है। सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर का गुणांक और अचर पद का गुणा करते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अगर हम गुणा करेंगे तो छः दूनी बारह हो जाएगा। अब देखते हैं ये वाला चिन्ह माइनस और एक्स का गुणांक क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक माना जाता है, आप लोगों को पता है। तो हम क्या करेंगे, घटाने से एक चाहिए, इसका मतलब है कि हमें ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है कि अगर उन्हीं दो को आपस में हम गुणा कर दें तो बारह आ जाए और घटा दें उन दोनों को तो मतलब कि एक आ जाए। तो हम क्या करेंगे, इसका फैक्टर कर देंगे। देखो दो छक्का बारह, दो तीन छः और तीन कम तीन, तो हम क्या करेंगे, इसका गुणा कर देंगे तो चार आएगा, ये तीन है, ये इसको घटाएंगे तो एक आएगा, इनका हम गुणा कर देंगे तो बारह आएगा। तो वो दो संख्याएं आपको मिल चुकी हैं, कौन कौन सी हैं, चार और तीन। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हल करेंगे। अब आपको वो दो संख्या ढूंढनी होती है, वो अपन ने ढूंढ ली। क्या हो जाएगा, ये टू एक्स स्क्वायर जहीं का तहीं हो जाएगा, प्लस आपका जहीं का तहीं। अब यहाँ पे एक की जगह आप क्या लिखेंगे, चार माइनस तीन, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे x है तो x लगा लेंगे, माइनस छः बराबर जीरो। अब क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस, अब प्लस चार, प्लस का गुणा चार में होगा तो प्लस चार हो जाएगा, और प्लस चार का एक्स में होगा तो चार एक्स हो जाएगा। फिर प्लस मतलब कि प्लस का माइनस थ्री में होगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, और माइनस थ्री का एक्स में होगा तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, और माइनस छः बराबर जीरो। तो यहाँ पर क्या देखेंगे, दो दो का अपना जोड़ा बन चुका है। अब यहाँ पे कॉमन लेंगे, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जब अगर अपन इसमें कॉमन लेंगे तो दो भी कॉमन आएगा और एक्स भी कॉमन आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि देख सकते हैं दो कम दो और दो दूनी चार, और एक्स भी दोनों तरफ है तो एक्स भी आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो दो कम दो, एक एक्स बचा, यहाँ पे प्लस है तो प्लस दो दूनी चार, एक्स यहाँ पे ऑलरेडी निकाल लिया है। यहाँ पर देखेंगे अपन क्या कॉमन लेंगे, माइनस यहाँ पे कॉमन ले लेंगे, कितना, तीन कॉमन ले लेंगे, कितना ले लेंगे, तीन कॉमन यहाँ पे ले लेंगे। तो क्या बचेगा, देखो यहाँ पर, यहाँ पे बचेगा आपका तीन कम तीन और एक्स आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आएगा प्लस तीन दूनी छः, तीन दूनी छः। अब आप लोग कहेंगे सर यहाँ पे प्लस कैसे आ गया, तो हम आपको बता दें अपन ने माइनस तीन कॉमन लिया है, ठीक है। अपन ने पहले माइनस तीन का माइनस थ्री एक्स में भाग लगाया, ठीक है, यानी काटा है। तो देखो इस प्रकार से माइनस थ्री एक्स बटे माइनस तीन, माइनस से माइनस कट गया, थ्री से थ्री कट गया, तो अपना बचा ना एक्स, या अपन वन एक्स भी लिख सकते हैं या केवल एक्स भी लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे प्लस कैसे आया, देखो माइनस छः में अपन ने माइनस तीन का भाग लगाया तो माइनस से माइनस कट गया, तीन कम तीन, तीन दूनी छः, तब यहाँ पे दो आया। तो आपको समझना है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इस एक को भी अलग कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ सेम आ गई हैं, यानी कि आपका जो गुणनखंड है वो ठीक है। तो आप एक बार ये चीज़ लिख लीजिए और एक बार ये बाहर वाली चीज़ इस प्रकार से लिख लीजिए, ये और ये, और बराबर में जीरो। अब क्या करेंगे, यदि लगा देंगे, यदि लगाएंगे क्या लिखेंगे, एक्स प्लस दो बराबर जीरो, तो क्या हो जाएगा, एक्स बराबर माइनस दो। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसको लिखेंगे यदि लगाकर, तो क्या हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर थ्री, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा थ्री अपॉन टू। ये आपके मूल हो चुके हैं। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बताएंगे आपको अगला क्वेश्चन। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तीसरा और चौथा सवाल लग चुका है और कई बच्चे इन्हीं दो सवालों को देखने आए और निकल जाएंगे। और जिन बच्चों को बिल्कुल नहीं ये समझ में आ रहा है, बहुत ज़्यादा कठिन समझते हैं, तो भाई साहब बहुत अच्छी तरीके से समझाने वाले हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे तीसरा सवाल है रूट दो x square plus seven x plus पाँच रूट दो। तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है, इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे। तो गुणा करेंगे तो क्या आएगा वो आप देखो, रूट दो, ठीक है, इंटू में क्या करना है पाँच रूट दो, ठीक है। इसका अपन जब गुणा करेंगे तो क्या आएगा पाँच, और इसका गुणा करवाएंगे तो क्या आएगा रूट चार आएगा। जब अपन रूट चार को हल करेंगे तो आएगा दो और पाँच दूनी दस हो जाएगा, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे यहाँ पे दस लिख लेंगे। अब आपको क्या देखना होता है, इस चिन्ह को क्या है धन का, यानी कि जोड़ का, यानी जोड़ने से सात चाहिए। तो हमें ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है, अगर उनका हम आपस में गुणा करवा दें तो दस आ जाए और उन्हीं दो संख्याओं को आपस में जोड़ दें तो क्या आ जाए सात आ जाए। तो हम ऐसी दो संख्याओं को ढूंढें, बताओ कैसे ढूंढेंगे। हमने आपको बताया था इसका फैक्टर कर देते हैं अपन, तो दो पंचे दस और पाँच कम पाँच, सिंपल है। तो क्या है वो दो संख्याएं, देखो पाँच प्लस दो कर देंगे तो सात आ जाएगा, क्या आ जाएगा सात आ जाएगा, और इनका हम आपस में गुणा कर देंगे तो दस आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। तो हल करें इसको, हल करें इसको तो देखो कैसा हो जाएगा हल। यहाँ पे देखो root two x square plus सात की जगह क्या लिखेंगे पाँच प्लस दो, और एक्स है तो एक्स, पाँच रूट दो बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसको मिटा लो, कोई काम नहीं है इधर, इसका समझाने के लिए हम करते हैं यहाँ पे, समझ रहे हैं आप। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका जहीं का तहीं रहेगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं पाँच का प्लस पाँच का गुणा एक्स में होगा तो क्या हो जाएगा प्लस फाइव एक्स, और प्लस टू का आप एक्स के साथ करेंगे तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, और पाँच रूट दो है ये प्लस का बराबर जीरो हो जाएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं दो दो का जोड़ा बन चुका है। तो अब अपन लेंगे क्या कॉमन, यानी कि उभय खंड, यानी उभय खंड, यानी जो दो में से जो उभय होगा, यानी कि दो में से जो सेम होगा उसको बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं x यहाँ पे है और x यहाँ पे है, अपन बाहर निकाल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे x बाहर निकालेंगे, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा रूट दो, और एक x अपन ने बाहर निकाल लिया, एक x यहाँ पे ऑलरेडी बचा हुआ है। इसके बाद है तो प्लस लगा लो, प्लस और पाँच बता दो, पाँच निकाल लो, x ऑलरेडी आ गया, x नहीं आएगा। इसके बाद प्लस लगाओ यहाँ पे। अब यहाँ पे कॉमन क्या आएगा, बच्चे नहीं ले पा रहे हैं, नहीं ले पा रहे ना, देखो कैसे लेंगे। यहाँ पे दो लिखा है ना, इस दो का मतलब आप लोगों को पता क्या है, रूट दो इंटू रूट दो है ना, और रूट दो रूट दो को सॉल्व करेंगे तो आएगा रूट चार, और रूट चार का मतलब क्या कहलाता है, दो कहलाता है, यानी कि चार का वर्गमूल दो होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे, यानी कि जो दो लिखा हुआ है ना वो ये लिखा हुआ है, ये आपको मान लेना, ठीक है, मान क्या लेना होता है, याद रख लो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस दो को भूल जाओ, ये है अभी फिलहाल।
ये है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रूट दो यहाँ पे क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। क्या ले लेंगे, रूट दो यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर हम रूट दो कॉमन लेंगे तो यहाँ पे एक रूट दो बच, एक रूट दो बचेगा, ठीक है, और एक्स है तो एक्स लिख लो और प्लस पाँच और पाँच बचेगा और रूट दो से रूट दो कट गया। अब आप लोगों को समझ में कम आया होगा तो एक बार और हम रिपीट कर दे रहे हैं। इस दो का मतलब है इसका रूट दो इंटू रूट दो, तो एक रूट दो अपन ने कॉमन ले लिया और एक रूट दो बचा तो ये आ गया, और एक्स है तो एक्स हो गया, और पाँच ये जहीं का तहीं आ जाएगा, रूट दो से रूट दो कट जाएगा तो यहाँ पे रूट दो नहीं आएगा। तो आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे दो नहीं लिखा है, ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब आप देख सकते हैं ये सेम चीज़ आ गई है, यानी कि आपका सही है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये एक बार ये लिख देंगे, ठीक है। फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, बाहर वाली चीज़ लिख देंगे x प्लस रूट दो। अब आप यदि लगा के इसको लिख देंगे, यदि रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो तो x बराबर क्या हो जाएगा, पाँच, क्या हो जाएगा, माइनस पाँच रूट दो, ठीक है। इसके बाद क्या हो जाएगा, यदि x प्लस रूट दो बराबर जीरो तो x बराबर माइनस रूट दो। तो ये आपका हल यहाँ पे हो चुका है, ये आपकी मूल हो चुके हैं। इसके बाद हम देखेंगे चौथा सवाल, ये थोड़ा कठिन है आप लोगों के हिसाब से, बकाया समझ में आ जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके बटे में एक लगा देना है, इसके बटे में एक लगा देना है, इसका लेंगे अपन एल सी एम, ठीक है, लासा लेंगे। तो लासा क्या आएगा मेरे भाइयों, देखो आठ आएगा, आठ आएगा तो अपन एक का डिवाइड आठ से करेंगे यानी भाग देंगे तो आठ बार में जाएगा और आठ का गुणा ऊपर होगा तो आठ दूनी सोलह एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस है तो माइनस लगा लो, एक का डिवाइड आठ से करेंगे तो आठ बार में जाएगा, आठ का गुणा एक्स में होगा तो आठ एक्स हो जाएगा। इसके बाद आप देख पा रहे होंगे प्लस है तो प्लस लगा लो, आठ का आठ एक बार में जाएगा तो ऊपर एक ही आएगा, बराबर जीरो हो जाएगा। बटा में एक लगाएंगे, त्रिया के यहाँ पे गुणा कर देंगे तो आठ का इससे हो जाएगा, एक का इससे हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस एक बराबर जीरो, क्योंकि आठ का जीरो होगा तो जीरो ही रहेगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये आपका बन चुका है, ठीक है। अब अपन इसको सॉल्व करेंगे, जैसे अपन इसको सॉल्व कर रहे हैं या अन्य क्वेश्चन सॉल्व करते आ रहे हैं, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर अब हल करेंगे। तो आप देख सकते हैं 16 का गुणा एक में करना है, तो आप देख सकते हैं 16 ही आएगा। अब हमें ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है कि अगर उनका हम आपस में गुणा कर दें तो 16 आ जाए और उन्हीं दो को आपस में घटा दें तो जोड़ दें तो कितना आ जाए, आठ आ जाए, जोड़ दें तो आठ आ जाए। तो हमने आपको क्या बताया था, इसका फैक्टर करा जाता है, दो अट्ठे सोलह, दो चौको आठ, दो दूनी चार और दो कम दो। तो यहाँ पर देख सकते हैं दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार प्लस चार हो जाएंगे आपके आठ और चार इंटू चार हो जाएंगे सोलह। तो मिल गई आपको दो संख्याएं, तो इसको अपन अब हल कर देते हैं। तो क्या है यहाँ पे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ की जगह क्या लिखेंगे, चार प्लस चार इंटू एक्स प्लस एक बराबर जीरो, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, सोलह एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस, माइनस का गुणा जब चार में होगा तो माइनस चार और माइनस चार का एक्स के साथ होगा तो माइनस चार एक्स हो जाएगा, फिर हो जाएगा फिर माइनस चार एक्स हो जाएगा प्लस एक बराबर जीरो। अब अपन क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो कॉमन लेंगे तो क्या आएगा इन दोनों में, देखो पहले यहाँ पे एक्स कॉमन आएगा और दोनों तरफ एक्स है तो एक्स कॉमन तो आएगा ही आएगा, चार कॉमन भी आएगा क्योंकि चार चौको सोलह, चार कम चार, तो लेंगे चार एक्स कॉमन, तो क्या आएगा चार चौको सोलह एक्स है तो एक्स लिख दो क्योंकि एक एक्स बाहर निकल गया एक एक्स बचा।
माइनस क्या बचेगा यहाँ पे, एक बचेगा, क्योंकि चार एक्स अपन ने कॉमन ले लिया यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आपका क्या बचा, यहाँ पे कॉमन लेंगे इस चीज़ में तो यहाँ पे आएगा माइनस कॉमन। जब अपन माइनस कॉमन लेंगे, क्या कॉमन लेंगे, यहाँ पे ना एक्स कॉमन आ रहा ना कोई संख्या कॉमन आ रही, क्योंकि यहाँ पे ना कट रहा ना कुछ काट रहा, तो हम क्या ऐसी स्थिति में एक कॉमन लेंगे हमेशा के लिए, याद रखिए। और ये आपकी जहीं की तहीं संख्या आ जाएगी माइनस। अब यहाँ पे माइनस क्यों आया समझाने की जरूरत नहीं है, जब आप प्लस एक में माइनस एक का भाग लगाएंगे तो क्या आएगा, माइनस एक आएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। इसके बाद आप देख पा रहे होंगे बराबर जीरो है तो बराबर जीरो लगा लो। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, सेम चीज़ आ चुकी है, यानी कि आपका उत्तर सही है। तो एक बार ये लिखेंगे, एक बार बाहर वाली चीज़ ये लिख लेंगे, ठीक है। अब यदि लगा लेंगे तो यदि जब आप लगाएंगे तो चार एक्स बर चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो, तो चार एक्स बराबर एक, तो एक्स बराबर एक बटे चार, ठीक है। इसके बाद इसको हल करेंगे तो यदि चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो तो एक्स बराबर एक बटे चार हो जाएगा, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बताएंगे आपको जो लास्ट में सवाल बचा हुआ है पांचवा, फिर दूसरे के यहाँ पे हल कर। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पांचवा सवाल लग चुका है, इसको अपन हल करते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सौ एक्स स्क्वायर माइनस बीस एक्स प्लस एक बराबर जीरो। तो सबसे पहले हमने आपको बताया इसका अपन करते हैं मल्टीप्लाई, तो क्या आएगा, सौ आएगा, सबको पता है, है कि नहीं। इसके बाद देखो ये चिन्ह देखते हैं, फिर ये, तो यानी जोड़ने का बीस, आपको ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है, आपस में हम गुणा कर दें उन दो संख्याओं को तो सौ आ जाए, और जोड़ दें, क्या लिखा हुआ है, जोड़ दें तो बीस आ जाए। तो हमने क्या बताया था, इसका फैक्टर करना होता है, दो पंचे दस, ठीक है, दो दूनी चार, दो पंचे दस, पचम पच्चीस, पाँच कम पाँच। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, पाँच दूनी दस और पाँच दूनी दस, यानी कि दस प्लस दस करेंगे तो बीस आ जाएगा, और दस का गुणा दस में करेंगे तो क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। ये आपको दो संख्याएं मिल चुकी हैं, तो इसको अपन क्या करते हैं, हल करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपका सौ एक्स स्क्वायर है, ये आपका जहीं का तहीं रहेगा, माइनस है तो माइनस कर लो, इस बीस की जगह क्या लिखेंगे, दस प्लस दस और इंटू में एक्स प्लस एक बराबर जीरो। इसके बाद हम क्या करेंगे, आगे हल करेंगे तो सौ एक्स स्क्वायर माइनस का जब दस में गुणा होगा तो माइनस दस हो जाएगा, माइनस दस का एक्स के साथ होगा तो माइनस दस एक्स हो जाएगा, और माइनस का फिर दस से होगा तो माइनस दस हो जाएगा, और माइनस दस का एक्स के साथ होगा तो माइनस दस एक्स हो जाएगा, प्लस एक बराबर जीरो। अब हम कॉमन लेंगे क्योंकि यहाँ पे दो दो चीज़ें जोड़ा बन चुकी हैं, ठीक है। इसके बाद जब हम ये वाला कॉमन लेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, दस एक्स कॉमन आएगा, क्योंकि यहाँ पे दस धाम सौ, दस कम दस और एक्स भी आएगा क्योंकि यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। तो क्या आएगा यहाँ पे दस धाम सौ एक्स बचेगा, माइनस यहाँ पे क्या बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे कॉमन क्या आएगा, आप देखो यहाँ पे ना एक्स कॉमन आ रहा ना कोई संख्या कॉमन आ रही है ना, क्योंकि यहाँ पे ना कट रहा ना कोई, यहाँ पे दोनों तरफ एक्स भी नहीं होता। ऐसे में हमने क्या बताया, एक कॉमन आता है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे बचेगा आपका दस एक्स माइनस एक। अब माइनस हम बता चुके हैं बहुत बार कैसे आया, अब नहीं बताएंगे, ठीक है, दिमाग लगाओ अपना। इसके बाद आप देखो ये दोनों चीज़ें सेम आ चुकी हैं, यानी कि आपका सवाल सही है। एक बार ये लिख लो, ठीक है, ये आप लिख लेंगे। इसके बाद ये आप एक बार बाहर वाली लिख लेंगे, ठीक है, दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो। यदि लगा लेंगे क्या लिखेंगे, दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो, तो एक्स बराबर आ जाएगा एक बटे दस। इसका भी जस्ट ऐसा ही होगा, क्या लिखा है, दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो, तो दस एक्स बराबर एक, तो एक्स बराबर एक बटे दस। ये आपका उत्तर हो चुका है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बताएंगे आपको दूसरे के सवाल। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो दूसरे का पहला सवाल है वो लग चुका है, क्योंकि जो दूसरा सवाल था आपका उसमें लिखा था कि उदाहरण नंबर एक की जो समस्या है उनको हल कीजिए। और उदाहरण नंबर एक में दो सवाल हैं, एक ये जॉन जीवंती वाला, एक और है, इसके बाद वो हल करेंगे। और आपको हम बताना चाहते हैं ये सवाल परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस सवाल को अच्छी तरीके से सीखिएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, दोनों पाँच-पाँच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे। बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना, बहुत ज़्यादा सरल सवाल है। सबसे पहले हम आपको एक बताना चाह रहे हैं, बात वो है क्या, जैसे हम कहते हैं आप दोनों के पास, जैसे आपका नाम क्या है सुरेश और आपके दोस्त का नाम है हर्ष, ठीक है, और हम कहते हैं आप दोनों के मिलाकर आपके पास दस रुपए हैं। हम कहते हैं आपके सुरेश के पास यानी कि आपके दोस्त के पास कितने रुपए, मतलब कि कितने हैं, मान लो एक रुपए हैं, तो हम कह देंगे अब आपके पास कितने बचे, तो आप क्या कर देंगे दस में से एक घटा देंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि मेरे पास कितने हैं यानी कि तुम्हारे पास कितने हैं। इसी प्रकार से इसमें कॉन्सेप्ट लगेगा। देखो कैसे, देखो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे हल, क्या लिखेंगे हल, यहाँ पर लिखेंगे माना कि, क्या लिखेंगे माना कि जॉन, क्या लिखेंगे जॉन के पास, क्या लिखेंगे जॉन के पास कंचों की संख्या, क्या लिखेंगे कंचों की संख्या, इस प्रकार से लिखेंगे। संख्या बराबर क्या लिखेंगे एक्स लिखेंगे। फिर यहाँ पे लिखेंगे आप तथा, तथा जीवंती, जीवंती के पास कंचों की संख्या, क्या लिखेंगे कंचों की संख्या। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देखिए 45 माइनस एक्स हो जाएगा। देखो हमने आपको बताया था जैसे आप, आप दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं और हम कहते हैं पहले दोस्त के पास आपके पास एक्स है यानी कुछ होंगे, तो दूसरे के पास कितने बचे, आप उसको घटा देंगे जितने वो दोस्त के पास है, तो हमने घटा दिया तो हमें पता चल जाएगा कि जीवंती के पास कितने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस प्रकार से मान लेंगे। अब यहाँ पर आप क्या लिखेंगे प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या है वो आप यहाँ पे देखेंगे। देखो फिर लिखा हुआ है कि दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं, तो पांच पांच कंचे खो देते हैं। फिर लिखा है और अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124। सबसे पहले वो दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं 45 में से, तो हम क्या करेंगे कि दोनों के कंचे खोने की अपन क्या करेंगे ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे जॉन क्या लिखेंगे यहाँ पर आप? जॉन लिखेंगे, जॉन और जीवंती पाँच पाँच कंचे खोने पर, ठीक है। अब ये लोग जब खो देंगे तो उनके पास कंचे कितने बचेंगे? तो यहाँ पर लिखेंगे आप जॉन, क्या लिखेंगे? जॉन के पास कंचों की संख्या, क्या लिखेंगे? कंचों की संख्या। तो क्या रहेगी? देखो पहले x थी, अब वो पांच कंचे खो देगा तो पांच उसमें घटाना पड़ेगा, तब तो पता चलेगा कितने कंचे हैं, ठीक है। इसी प्रकार से अपन जीवंती का करेंगे, क्या है? जीवंती, तो जीवंती के पास कंचों की संख्या, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? 45 माइनस एक्स आपका ये कंचे उसके पास हैं और ऑलरेडी वो पाँच और घटा रही है, यानी कि पाँच और कम हो रहे हैं, तो कितना हो जाएगा? 40 माइनस एक्स, यानी कि अगर वो जीवंती पाँच कंचे खो देती है तो उसके पास कितने बचेंगे? 40 माइनस एक्स। अब आप क्या लिखेंगे? पुनः प्रश्न अनुसार, क्या लिखेंगे? पुनः प्रश्न अनुसार, ये आप दोबारा से लिखेंगे, ठीक है। जब आप ये दोबारा से लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर आप लिखेंगे कंचों की, क्या लिखेंगे? कंचों की, क्या लिखेंगे? कंचों की संख्या का गुणनफल कितना दिया गया है? 124 दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप क्या करेंगे? कंचों की संख्या का गुणनफल। अब पहली संख्या ये है, यानी कि जॉन के पास कंचों की संख्या कितनी है? एक्स माइनस पाँच, और जीवंती के पास कितनी है? 40 माइनस एक्स। अब यहाँ पे गुणा क्यों लगाया? क्योंकि उसने गुणनफल कहा है, और कितना दिया गया है? 124। अब इसको अपन हल करेंगे, ठीक है। जब आप हल करेंगे तो क्या आएगा? x का जब 40 से करेंगे तो 40 एक्स हो जाएगा, फिर x का x से करेंगे तो क्या हो जाएगा? माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस का माइनस पाँच का गुणा चालीस से करेंगे, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे? माइनस का करेंगे दोनों में, तो क्या हो जाएगा? यहाँ पे माइनस हो जाएगा और जीरो और पाँच को बीस, दो सौ हो जाएगा। इसके बाद आप क्या करेंगे? माइनस लगाएंगे, माइनस पाँच का माइनस में करेंगे तो पहली बात प्लस हो जाएगा और फाइव एक्स हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्या है? एक सौ चौबीस है। अब इसको अपन हल कर लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे चालीस एक्स और पाँच एक्स कितने हो जाएंगे? यहाँ पर पैंतालीस एक्स हो जाएंगे। माइनस एक्स स्क्वायर तो माइनस एक्स स्क्वायर लगा लो और माइनस दो सौ है, ठीक है, दो सौ है। इसके बाद हम इसको भी इस साइड ले आएंगे तो ये भी माइनस का यहाँ पे हो जाएगा, बराबर जीरो लग जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे? आगे यहाँ पे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्या है, पैंतालीस एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर। इसके बाद देखेंगे माइनस दो सौ माइनस एक सौ चौबीस कितने हो जाएंगे। देखो कितना है, दो सौ और एक सौ चौबीस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ चौबीस। काय का आएगा, माइनस का आएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लिख लेंगे माइनस तीन सौ चौबीस बराबर जीरो। अब आप लोगों को पता है कि हमें एक्स स्क्वायर आगे लाना है, तो आप क्या करेंगे, माइनस का गुणा कर देंगे, ठीक है, माइनस का क्या करेंगे, गुणा करने पर, यहाँ पर आप लिख देंगे माइनस का गुणा करने पर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर, इसमें करेंगे क्योंकि एक्स स्क्वायर वाला पहला लिखेंगे, माइनस का तो प्लस का हो जाएगा, फिर आप ये लिखेंगे तो माइनस पैंतालीस एक्स हो जाएगा, ये प्लस का तीन सौ चौबीस यहाँ पे हो जाएगा बराबर जीरो, ठीक है। अब आप इसको हल करेंगे गुणनखंड तरीके से, तो आपका जो लिखा है ना कि हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे, तो वो निकल आएंगे। तो इसको आपको गुणनखंड करना होगा। यहाँ पर एक है, एक का गुणा तीन सौ चौबीस से करेंगे तो आएगा तीन सौ चौबीस ही आएगा, ठीक है। यानी कि हमें ऐसी दो संख्याएं ढूंढना है कि गुणा करने से तीन सौ चौबीस आ जाए और दो संख्याओं को ढूंढना है, उनका आपस में गुणा कर दें तो तीन सौ चौबीस आ जाए, और क्या करें जोड़ दें तो पैंतालीस आ जाए। तो हमने क्या बताया था, इसका अपन को फैक्टर कर देना है। तो दो कम दो, फिर दो छक्का बारह, दो दूनी चार, इसके बाद दो अट्ठे सोलह, दो कम दो, फिर ये कट जाएगा तीन से, ठीक है। तो तीन दूनी छः, तीस सात इक्कीस, फिर तीन नाम सत्ताईस, फिर तीन त्रिका नौ, फिर तीन कम तीन। तो यहाँ पर देख सकते हैं कैसे बनाएंगे अपन इसको। देखो देखो तीन त्रिका नौ और नौ तीस सत्ताईस, सत्ताईस हो जाएगा, फिर तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, अगर इसमें अपन बारह जोड़ेंगे तो कितना होगा, ये अपना ट्रिक काम नहीं करेगी। अपन को ऐसा करना है कि जोड़ने से पैंतालीस आ जाए, ऐसी दो संख्या आपको बनाना है। तो अगर हम सोचना है, अगर करना चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। देखो देखो दो दूनी चार, चार ती बारह और बारह उनचास बारह ती छत्तीस, ठीक है, छत्तीस और तीन त्रिका नौ, अगर हम नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे पैंतालीस हो जाएगा, यानी छत्तीस प्लस नौ करेंगे, क्या करेंगे, छत्तीस प्लस नौ करेंगे तो पैंतालीस आ जाएगा, और छत्तीस का गुणा नौ से करेंगे तो तीन सौ चौबीस आ जाएगा, है ना, ये आपको पता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐसा ही कर लेंगे। तो पैंतालीस की जगह क्या लिखेंगे, छत्तीस प्लस नौ, एक्स है तो एक्स लगा लो, प्लस तीन सौ चौबीस, क्या लिखा है, तीन सौ चौबीस बराबर जीरो। अब इसको अपन क्या करते हैं, मिटा लेते हैं। यहाँ पर अपन इसको मिटा कर मिटा लेंगे, फिर यहाँ पे आगे हल करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे अब आपका क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का गुणा छत्तीस में होगा, छत, माइनस छत्तीस एक्स, फिर एक्स में होगा तो माइनस छत्तीस एक्स यहाँ पे हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस नौ एक्स हो जाएगा, प्लस तीन सौ चौबीस बराबर जीरो। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक कॉमन लेंगे क्योंकि दो दो का जोड़ा बन गया है। यहाँ पर क्या आएगा, एक्स कॉमन आ जाएगा, तो एक्स माइनस छत्तीस बचेगा। यहाँ पे क्या आएगा कॉमन, यहाँ पे आपका नौ कॉमन आ जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा यहाँ पे, एक्स माइनस क्या बचेगा यहाँ पे, नौ को अठारह, नौ तीस सत्ताईस, है ना, सत्ताईस से अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, पाँच बचेगा, पाँच जाएगा चौवन हो जाएगा, और नौ छक्का चौवन होता है। इसके बाद जीरो लगा दो। अब ये दोनों चीज़ आपकी सेम आ चुकी है, यानी कि आपने ये गुणनखंड ठीक किया है और ये आपका सवाल भी पूरा ठीक है, इससे ये पता चल जाता है। तो आप क्या करेंगे, एक बार जो सेम है वो लिख लेंगे इस प्रकार से, और जो आप बाहर है वो लिख लेंगे एक्स माइनस नौ बराबर जीरो। आप यदि लगाएंगे आप, क्या हो जाएगा, x माइनस छत्तीस बराबर जीरो, तो x बराबर छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे यदि लगाएंगे तो x माइनस नौ बराबर जीरो, तो x बराबर नौ हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमें हमें जानना है कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे। तो हमने x को क्या माना था, जॉन के कंचे। तो आप देख सकते हैं तो ये जॉन के कंचे हो जाएंगे और ये आपके क्या हो जाएंगे, जीवंती के कंचे हो जाएंगे। कैसे देखो, इसमें दो स्थिति बनती हैं। अगर हम x बराबर छत्तीस लेंगे तो क्या आएगा, जॉन का कंचे कितने आएंगे, जॉन के पास कंचे कितने होंगे, छत्तीस होंगे, और जीवंती के पास कितने होंगे, पैंतालीस में से छत्तीस यहाँ पे घटा देंगे। यहाँ पर किसके निकल आएंगे, जीवंती के निकल आएंगे, जीवंती के घटा दीजिए तो कितने आएंगे, नौ आएंगे। यानी कि जीवंती के पास कितने कंचे, नौ। इसके अनुसार इसके अनुसार करेंगे तो जॉन के पास नौ है और जीवंती के पास कितने होंगे, छत्तीस होंगे, घटा लेंगे क्योंकि पैंतालीस में से। ये आपका पूरा उत्तर हो जाएगा, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। अब बताएंगे आपको दूसरा सवाल। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो दूसरा सवाल है वो लग चुका है। ये सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप ध्यान से इसको समझना है क्योंकि हम आपको आसान तरीके से समझाने वाले हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है और प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। किसी एक दिन कुल निर्माण लागत रुपए सात सौ पचास थी। हम उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे। अब ये सवाल आखिरकार क्या कह रहा है, इसको राउंड फिगर में समझते हैं। इसका मतलब ये है कि ये सवाल आखिरकार क्या कह रहा है वो आप समझो। जैसे मान लो आपके पिताजी किसी, ए, मतलब, ए, आपकी कंबो खुली हुई है, फैक्ट्री खुली है, जैसे मान लो अंडानी अम्बा अडानी हो गया, अंबानी हो गया, उनकी फैक्ट्री खुली रहती है। जैसे मान लो आपकी फैक्ट्री में सौ खिलौने रोज बनते हैं, ठीक है, और हम आपको कहते हैं कि प्रत्येक खिलौने का मूल्य दो रुपये है, यानी कि एक खिलौने का मूल्य दो रुपये है। अब बताइए कि सौ खिलौने का मूल्य कितने रुपए होगा। तो आप क्या करते हैं, इन दोनों का गुणा करेंगे तब तो हमें पता चलेगा कि कितने रुपए का आपका खिलौना, यानी कि आपको कितने रुपए का फायदा होगा, यानी सौ खिलौने कितने रुपए के आएंगे। तो इस प्रकार से इसमें कहा गया है। और इसमें क्या पूछा गया है लास्ट में कि उस दिन निर्माण किए खिलौनों की संख्या ज्ञात कीजिए, यानी कि ये अपन को ज्ञात करना है। अब यहाँ पर ये तो दिया नहीं गया है, तो वही चीज़ हमें ज्ञात करना है। दिया है लेकिन घुमा फिरा के दिया है, तो हम इसको समझेंगे कैसे, बिल्कुल चिंता मत लेना। देखो यहाँ पर आप सबसे पहले क्या डालेंगे, हल डालेंगे। क्या डालेंगे, हल डालेंगे। यहाँ पर जब आप हल डालेंगे तो आपको क्या मानना है, यहाँ पे आप लिखेंगे माना कि, माना कि एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या, क्या मानेंगे? खिलौनों की संख्या। अब खिलौनों की संख्या हमें तो पता नहीं है, क्योंकि वो क्या कह रहा है, एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है, कुछ यानी कि हमें तो पता नहीं है, पता नहीं है तो हमने क्या बताया था आपको, एक्स मान लेना, तो क्या है, एक्स है। अब हम क्या करेंगे, फिर मानेंगे क्या, देखो अब आपको मानना पड़ेगा मूल्य, एक खिलौने का मूल्य भी तो हमें पता होना चाहिए। यहाँ पर तो हमें राउंड फिगर में नहीं दिया गया है कि एक मतलब कि एक खिलौने का मूल्य दस रुपए है या पाँच रुपए है। उसने ये कहा है कि प्रत्येक खिलौने का मूल्य, यानी कि एक खिलौने का मूल्य ये है कि रुपए पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। यानी कि वो ये कह रहा है कि जो आपका लिखा हुआ है, यानी कि प्रत्येक खिलौने का मूल्य आपसे पता क्या कह रहा है, ये कह रहा है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे पहले प्रत्येक खिलौने का मूल्य क्या होगा, बताइए आप। देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो अपन से पता क्या कह रहा है, यहाँ पर देखेंगे प्रत्येक खिलौने का मूल्य रुपए पचपन में से, यानी पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से, तो अब एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की खिलौनों की संख्या हमने क्या मान ली, एक्स मान ली है। तो वही तो कह रहा है कि इसमें घटाने पर रुपए पचपन में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से, हमने एक्स मान लिया तो इसको हम क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो क्या होता है, घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर होता है, तो ये इसके बराबर है। तो भाई साहब इसलिए हमने माना है, हमने अपने मन से कुछ नहीं माना, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, प्रत्येक खिलौने का मूल्य पचपन माइनस एक्स है और एक दिन में निर्माण के खिलौनों की संख्या x है। अब यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। अब यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, एक दिन में कुल निर्माण की लागत। अब यहाँ पर आपको लागत पहले से दे दी गई है, लेकिन आपको एग्जैक्ट ये नहीं बताया गया था कि खिलौने कितने हैं एक दिन में और रुपए कितना लग रहा है। तो कितना दिया था आप लोगों को उसने, सात सौ पचास रुपये दिया था, देख सकते हैं एक दिन में जो खिलौने बन रहे हैं उसका उसने मूल्य पहले से बता दिया, लागत सात सौ पचास है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, निकालने के लिए क्या करेंगे अपन, खिलौनों की संख्या और मूल्य का क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो आपका निकल आएगा कि रुपए कितने लगे हैं, ठीक है, यानी कि आपका मूल्य क्या है। तो यहाँ पर आप गुणा करेंगे ना तभी तो निकल के आएगा कि आपके जो खिलौने का मूल्य वो है क्या। जैसे आपके पिताजी के जो पिताजी हैं आपके सौ खिलौने रोज बनाते हैं, दो रुपये दो रुपये एक खिलौने का मूल्य है, हम कहेंगे इसका मूल्य निकालो कितना होगा, तो आप गुणा करेंगे ना, तो इसी प्रकार से हम खिलौने का और मूल्य का गुणा करेंगे तब तो निकल कर आएगा। तो ऑलरेडी दे दिया है, यही आएगा, ठीक है। तो उसने दे दिया है, अब अपन को इसका गुणा करना है, तो क्या हो जाएगा, जब x का पचपन के साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, पचपन एक्स हो जाएगा, फिर x का x के साथ करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बराबर में सात सौ पचास है ये। अब हम क्या करेंगे, पचपन एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, इसको इस साइड लाएंगे तो माइनस सात सौ पचास हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें माइनस का गुणा कर देंगे तो ऐसा हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पचपन एक्स प्लस सात सौ पचास बराबर जीरो। यहाँ पर आप लिख सकते हैं माइनस का दोनों पक्षों में गुणा करने पर, ठीक है, ये आप लिख लीजिए, दोनों पक्षों में गुणा करने पर, ये आप लिख लेना, ठीक है। अब आपका ये ये आया, ये आपका उत्तर हो चुका है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके गुणनखंड निकालना है, दो मान आएंगे x के, वो आपका उत्तर हुआ, कैसे वो आएंगे आप समझिए। क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर माइनस पचपन एक्स प्लस सात सौ पचास बराबर जीरो। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक का गुणा सात सौ पचास से करेंगे तो सात सौ पचास ही आएगा। अब हमें क्या करना है, जोड़ने से पचपन चाहिए, ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है, उनका अगर हम आपस में गुणा कर दें तो सात सौ पचास आ जाए और घटा दें उन्हीं दो को तो पचपन आ जाए। तो आपको सबसे पहले इसका फैक्टर करना है, तो दो तीन छः, दो सत्ते चौदह, दो पंचे दस, तीन से काटेंगे तीन कम तीन हो जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, हासिल जाएगा तो दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, एक इसमें जाएगा तो कितना हो जाएगा, अपन यहाँ पे तीन से काट रहे हैं, सॉरी, है ना, तीन कम तीन, तीन दूनी छः और तीन पाँच पंद्रह। यहाँ पे फिर पाँच से काटेंगे, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, फिर पचम पच्चीस और पाँच कम पाँच। अब हमें अपना अलग से दिमाग लगाना है कि ऐसी हमें दो संख्या इसी से ढूंढना है कि जोड़ने से कितना आ जाए, पचपन आ जाए, उन्हीं दो संख्याओं गुणा करें तो सात सौ पचास आ जाए। तो हम क्या करेंगे, अगर दिमाग लगाएं अपना, देखो यहाँ पर अगर अपना दिमाग लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, देखो दो तीन छः, छः पंचे तीस और तीस हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा तीस और पचम पच्चीस। तो अगर हम इनको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस और पच्चीस को तो हो जाएगा ना पचपन हो जाएगा ना, यानी कि आपको दो संख्याएं मिल गई हैं। और इनका अगर आप गुणा करेंगे तो हंड्रेड वन परसेंट सात सौ पचास आएगा, चाहे करके देख लेना। यानी कि तीस और वो पच्चीस, तीस और पच्चीस वो संख्याएं हैं। तो दो संख्याएं अपन को मिल गई थी, वो कौन कौन सी थी वो आपको अब लिख लेना है। तो क्या थी, तीस प्लस पच्चीस इंटू में क्या है, एक्स प्लस सात सौ पचास बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस तीस एक्स माइनस पच्चीस एक्स प्लस सात सौ पचास बराबर जीरो। अब यहाँ पर देख सकते हैं दो दो जोड़ा बन गया, अपन को अब कॉमन लेना है। तो जब आप यहाँ पे कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, एक्स कॉमन आएगा, तो एक्स माइनस तीस हो जाएगा, ठीक है। जब आप यहाँ पे कॉमन लेंगे तो माइनस पच्चीस कॉमन आएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स माइनस क्या बचेगा, पच्चीस तीन पचहत्तर एक जीरो आ ही गया, ठीक है, बराबर जीरो। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये चीज़ें सेम आ गई हैं, यानी कि आपका सही है। तो आप एक बार सेम वाले को लिख लेंगे, एक बार बाहर वाले को x माइनस पच्चीस लिख लेंगे बराबर जीरो। अब यदि लगा देंगे, यदि x माइनस तीस बराबर जीरो तो x बराबर क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद यदि लगाएंगे x माइनस पच्चीस बराबर जीरो, ठीक है, तो x बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस। यहाँ पे अब दो चीज़ें बन गई हैं, देखो दो, ये दोनों उत्तर सही है, यही उत्तर सही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना है। देखो लेकिन अपन से क्या पूछा गया है, हम उस दिन निर्माण किए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे। अब हमने, अब खिलौनों की संख्या जो है हमने x मानी थी, क्या मानी थी, x। देखो खिलौनों की संख्या तीस भी हो सकती है और पच्चीस भी हो सकती है, ठीक है।
ये आपको उत्तर हो चुका है। आप ये भी उत्तर दे सकते हैं, ये भी दे सकते हैं। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बताएंगे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो तीसरा सवाल है वो लग चुका है। ये तो भाई साहब बहुत ही ज़्यादा सरल है, लेकिन ये आता है इसलिए ध्यान से समझिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम हैज लगा रहे हैं, ठीक है। हैज का मतलब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सवाल। तो यहाँ पर इसको हम क्या करते हैं, आराम से हल कर लेते हैं। तो लिखा गया है ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और उनका गुणनफल 182 हो। अब देखो, अब हम आपको एक बात बताना चाहते हैं। जैसे आपका नाम है रविंद्र और, और आपके दोस्त का नाम क्या है, रविंद्रनाथ, नाम सेम है भाई साहब, और आपके पास कुल मिलाकर सत्ताईस रुपए हैं। वही तो बात हो रही है, ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस है, यानी कि आप दो, मतलब आप मान लो ये आप पहली संख्या है और आपका दोस्त दूसरी संख्या है। हम कह दें आपके पास, यानी कि आपके पास दो रुपए हैं, ठीक है, और आप बताइए कि आपके पास के जो आपका जो दोस्त है उसके पास कितने रुपए बचे, यानी कि कितना बचा। तो आप क्या करेंगे, सत्ताईस में से दो घटा देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि सर हम बता देंगे कितना बचेगा। तो वही चीज़ हमें यहाँ पे मानना है, गुणनफल हम बता देंगे क्या कहलाता है। तो सबसे पहले मानना क्या है वो आप यहाँ पे समझ जाएंगे। क्या लिखेंगे, माना की, क्या लिखेंगे, माना की, माना की पहली संख्या बराबर x, ठीक है, और दूसरी, दूसरी संख्या बराबर क्या होगी, सत्ताईस माइनस एक्स। क्यों माना हमने सत्ताईस माइनस एक्स, एक के पास तो एक्स है, ठीक है, अब दूसरे के पास क्या होगी जब सत्ताईस उसका योग है, हम सत्ताईस में से घटा देंगे जितनी उसके पास है तो हमें पता चल जाएगा कि इसके पास कितनी है, है ना, ये इसलिए हमने सत्ताईस माइनस एक्स माना है। फिर लिखेंगे यहाँ पर आप प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा, उनका गुणनफल कितना है, एक सौ बयासी, यानी कि दो संख्याओं का गुणनफल कितना दिया गया है, दो संख्याओं का गुणनफल कितना दिया गया है बताइए, एक सौ बयासी दिया गया है। और वह दो संख्याएं अपन ने मान ली हैं, एक है x और दूसरी क्या है सत्ताईस माइनस एक्स बराबर एक सौ बयासी, ठीक है। इनका अपन गुणनफल क्यों कर, गुणनफल कहा है इसलिए अपन ने गुणा लगाया है, तो गुणा कर दीजिए, क्या आएगा सत्ताईस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, इसको इस साइड लाएंगे तो एक सौ बयासी बराबर जीरो। आप क्या रहे होंगे सर इसको इस साइड क्यों लाते हैं, जब द्विघात समीकरण बनाना होता है तो सब इस साइड लाया जाता है, बराबर के जीरो बराबर जीरो करना पड़ता है, इसलिए करते हैं। यहाँ पर अपन क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर ये लाएंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस सत्ताईस एक्स माइनस एक सौ बयासी बराबर जीरो। यहाँ पर देख सकते हैं माइनस आगे आ गया तो इसको यहाँ पे अपन को कॉमन लेना पड़ेगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स हो जाएगा और यहाँ पे प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो, ठीक है। इसके बाद ये माइनस उस तरफ चला जाएगा तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो। ये आपका समीकरण बन चुका है। अब हमें क्या करना है, इसका गुणनखंड करना है और मान यहाँ पे हमें ज्ञात करना है, तो ज्ञात कर लेते हैं। तो आपका जो समीकरण है वो लिख लेते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो। देखो हमें क्या करना है, एक सौ बयासी का यानी एक का गुणा एक सौ बयासी से करेंगे एक सौ बयासी ही आएगा। ऐसी दो संख्याएं ढूंढना है कि जिनको आपस में गुणा करें एक सौ बयासी आ जाए और जोड़ दें तो सत्ताईस आ जाए, जोड़ दें ये लगा ना, जोड़ दें तो सत्ताईस आ जाए। तो ये सबसे अच्छा तरीका है, इसका फैक्टर कर दो, ठीक है। तो क्या आएगा, सात से काट दो इसके बाद, है ना, सात से काटोगे तो सात कम सात, सात तीन इक्कीस, फिर तेरह आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे बनेगा अपना सिस्टम देखो, सात दूनी चौदह, तेरह जोड़ दो कितना होता है, चार तीन सात दो आ गया, है ना। इसका गुणा करोगे तो आपका आएगा एक सौ बयासी आएगा। चौदह और तेरह वो दो संख्याएं हैं, कितना सरल है ढूंढना। तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा चौदह और प्लस तेरह, इनको आप जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो, क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स माइनस तेरह एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो। इसके बाद यहाँ पर आप कॉमन लेते हैं तो कॉमन ले लो, यहाँ पर आएगा एक्स कॉमन तो एक्स माइनस चौदह बचेगा, ठीक है। माइनस है तो माइनस लगा लो, यहाँ पे कॉमन क्या आएगा, तेरह आ जाएगा, तो क्या बचेगा एक्स माइनस, अब यहाँ पे माइनस क्यों आया मैं बहुत बार बता चुका हूँ, ठीक है। अब तेरह का इसमें अपन भाग लगाएंगे, कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, तेरह कम तेरह, तो क्या बचेगा चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, पाँच, पाँच से हो जाएगा यहाँ पे बावन, तो तेरह सा, तेरह, तेरह, तेरह चौको बावन, ठीक है। इसके बाद आपका ये दो दोनों समान आ गए, यानी कि अपन ने पूरा सवाल सही लगाया है। तो आप क्या करेंगे, ये एक बार लिख लेंगे जो आपको यहाँ पे दिया गया है, फिर ये लिख लेंगे एक्स माइनस तेरह, ठीक है, बराबर जीरो। यदि लगा लेंगे क्या आएगा, यदि एक्स माइनस चौदह बराबर जीरो तो एक्स बराबर चौदह, ठीक है। यहाँ पर लगाएंगे यदि एक्स माइनस तेरह बराबर जीरो तो एक्स बराबर तेरह, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया है, लेकिन अगर आप और समझना चाहें यहाँ तक छोड़ देंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब हमारा प्रश्न क्या था, ऐसी दो संख्याएं हमें ज्ञात करना था जिनका योगफल सत्ताईस और गुणनफल एक सौ बयासी है। तो पहली संख्या हमने क्या मानी थी, एक्स, यानी इसकी अगर दो कंडीशन बनेगी, एक इसका आंसर होगा एक इसका आंसर होगा। तो पहली संख्या क्या हो जाएगी, यहाँ पर लिखेंगे आप पहली संख्या, पहली संख्या एक्स मानी थी तो यहाँ पे चौदह आया, और यहाँ पे दूसरी संख्या कैसे निकलेगी, यहाँ पे लिखेंगे दूसरी संख्या। अब दूसरी संख्या क्या है, सत्ताईस माइनस एक्स, सत एक्स का मान क्या है चौदह, तो आंसर क्या आएगा यहाँ पे तेरह, यानी पहली संख्या चौदह है और दूसरी संख्या क्या है तेरह। इसके अनुसार, इसके अनुसार क्या हो जाएगी पहली संख्या, पहली संख्या बराबर हो जाएगी तेरह, यानी कि एक्स का मान तेरह है तो यहाँ पे तेरह हो जाएगी, ठीक है। और दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या बराबर तो क्या है, सत्ताईस माइनस एक्स, सत्ताईस माइनस तेरह तो क्या आएगी चौदह। वही चीज़ है, चौदह चौदह तेरह तेरह, इसलिए हम लगाते नहीं हैं, बकाया समझने के लिए हमने ये बताया था। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बताएंगे आपको चौथा प्रश्न। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो चौथा सवाल है वो लग चुका है। जो ये सवाल है आपके परीक्षाओं में रिपीट होता रहता है, बोर्ड परीक्षा में, और आपका जैसे त्रिमासिक परीक्षा हो गया, अर्धवार्षिक हो गया, प्री बोर्ड हो गया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आपको ध्यान से देखना है। बकाया समझा देंगे, आप एक बार बस सीख लो, जीवन में कभी नहीं लगाना, याद रहेगा, ठीक है। तो लिखा गया है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। यहाँ पर हम बात कर लें दो क्रमागत पूर्णांक का मतलब क्या कहलाता है। पूर्णांक का मतलब कहलाता है धनात्मक पूर्णांक का, यानी कि प्लस की संख्या एक दो तीन अनंत तक, ठीक है। अब यहाँ पर क्रमागत का मतलब क्या होता है कि एक के बाद दो ही आएगा, दो के बाद तीन ही आएगा, ऐसा नहीं कि तीन के बाद पाँच कभी नहीं आता, तीन के बाद चार ही आएगा। तो यानी कि एक जुड़ने के बाद दूसरी संख्या आती है, जैसे कि एक है तो एक के बाद अगर जब अपन एक जोड़ेंगे जब दो आएगी, है ना, जब दो में एक जोड़ेंगे तब आएगी आपकी तीन, तो ये आपकी क्रमागत होती है, यानी कि एक आपको जोड़ना पड़ेगा जब आपकी क्रमागत आएगी। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, मान लेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे आप माना की, क्या लिखेंगे, माना की पहली संख्या, क्या मानेंगे, पहली संख्या बराबर x और तथा दूसरी संख्या बराबर क्या मानेंगे, दूसरी संख्या बराबर क्या मानेंगे, क्रमागत, यानी कि x प्लस वन। कितना सिंपल है, क्यों, पहली संख्या ये हो गई, दूसरी संख्या x प्लस वन होगी, एक जोड़ेंगे तभी तो हमें दूसरी वाली पता चलेगी, तो इसलिए हमने प्लस एक लगा लिया है। अब आप क्या करेंगे, प्रश्न अनुसार यहाँ पे हल कर देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे प्रश्न अनुसार। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है, जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है, यानी कि यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, दो क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योग कितना दिया गया है, तीन सौ पैंसठ यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो दो क्रमागत संख्याएं आपकी कौन कौन सी हैं, एक है x और दूसरी क्या है आपकी x प्लस वन। अब यहाँ पे हमने प्लस क्यों लगाया, क्योंकि उसने योग कहा है इसलिए हमने प्लस लगाया। और क्या कह रहा है, वर्गों का योग, यानी कि जो आपकी दो क्रमागत संख्या है उनके वर्गों का योग, इसका वर्ग लगाएंगे और इसका वर्ग लगाएंगे, तो वर्गों का योग दिया गया है तीन सौ पैंसठ। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसको अपन हल करेंगे, आंसर आपका आ जाएगा। क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, इसको अपन ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर में सूत्र खोल देंगे, तो एक्स स्क्वायर प्लस एक square plus two A B, ठीक है, तो टू एक्स हो जाएगा बराबर तीन सौ पैंसठ। यहाँ पे देख सकते हैं एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कितने हो जाएंगे, टू एक्स स्क्वायर इसके बाद ये आपका प्लस टू एक्स है, फिर क्या है, एक का वर्ग एक ही रहता है और तीन सौ पैंसठ को इस साइड लागू तो एक घट जाएगा, तो कितना बचेगा, माइनस का तीन सौ चौंसठ बराबर जीरो। ये आपका द्विघात समीकरण है। अब इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको हम क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे आप गुणनखंड करेंगे तो दो का गुणा होगा तीन सौ चौंसठ से, दो का गुणा होगा तीन सौ चौंसठ से, तो क्या आएगा, चार दूनी आठ, छः दूनी बारह और तीन दूनी छः, छः एक सात, सात सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो क्या आया है, सात सौ अट्ठाईस। अब गुणा करने से सात सौ अट्ठाईस आना चाहिए, ऐसी दो संख्याएं ढूंढना है और घटाने से दो आना चाहिए। तो देख लेते हैं, इसका गुणनखंड करने के बाद ही पता चलेगा। दो तीन छः, दो चक्का बारह, दो चौको आठ, ठीक है। इसके बाद दो कम दो, दो अट्ठे सोलह और दो दूनी चार, इसके बाद दो नाम अठारह, दो कम दो, इसके बाद सात से काटोगे, सात कम सात, सात तीन इक्कीस, फिर तेरह से काट दोगे। घटाने से हमें दो चाहिए, कैसे मिलेगा, देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है, और आठ सती छप्पन, ये आपका काम नहीं बनेगा, ये ट्रिक अपनी फेल हो चुकी है। इसके बाद क्या हो सकता है, सात दूनी चौदह और चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस हो गया। यहाँ पे तेरह दूनी ये हो गया छब्बीस, ठीक है। अट्ठाईस में से अगर अपन छब्बीस घटाएंगे तो दो बचता है, तो आ गया घटाने से दो, इनका अगर हम गुणा करेंगे तो सात सौ अट्ठाईस ही आएगा। मिल गई अपन को अट्ठाईस और छब्बीस, क्या है अट्ठाईस और छब्बीस। अब इसको अपन मिटा लेते हैं, क्या है अट्ठाईस और यहाँ पे छब्बीस, तो क्या करेंगे, लिख देंगे two x square plus two. अब टू की जगह हमें क्या लिखना है, छब्बीस, अट्ठाईस माइनस छब्बीस, ये आपको मिली थी इंटू एक्स माइनस तीन सौ चौंसठ बराबर जीरो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, टू एक्स स्क्वायर प्लस अट्ठाईस एक्स माइनस छब्बीस एक्स माइनस तीन सौ चौंसठ बराबर जीरो, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, कॉमन हम ले लेंगे, ठीक है। तो कॉमन क्या आएगा, यहाँ पे आएगा टू एक्स आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, एक्स प्लस दो कम दो, दो चौको आठ, एक्स प्लस चौदह बचेगा, ठीक है। यहाँ पे आएगा अपन का कितना कॉमन, छब्बीस कॉमन आ जाएगा, ठीक है। छब्बीस कॉमन आएगा तो एक्स प्लस बचेगा, यहाँ पे प्लस क्यों आया, माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या बचेगा, छब्बीस से कम छब्बीस, और यहाँ पे कितना बचेगा, चार और छः, चार छः कितने होते हैं, चार और छः दस, एक सौ चार, तो छब्बीस चुका होते हैं एक सौ चार, ठीक है, बराबर जीरो। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सेम आ गया, यानी कि आपका सवाल सही है। तो इसके हम आगे सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर देखो एक बार आप क्या लिखेंगे, सेम वाली चीज़, कैमरा मैन से अपन पूछेंगे कि यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ तक दिख रहा है कि कहाँ तक दिख रहा है, तो और अंदर शायद कह रहे हैं ये, है ना, इतना है ना, बस इतने अपन को इतने के अंदर रहना है, ठीक है। तो क्या है, एक्स प्लस चौदह, तो दूसरी संख्या क्या है, टू एक्स माइनस छब्बीस, टू एक्स माइनस छब्बीस है बराबर जीरो। इसके बाद हम क्या करेंगे, यदि लगाएंगे इस प्रकार से, X प्लस चौदह बराबर जीरो ले लेंगे तो x बराबर माइनस चौदह आ जाएगा, ठीक है, माइनस चौदह। यहाँ पर टू एक्स माइनस छब्बीस बराबर जीरो तो टू एक्स बराबर छब्बीस, तो x बराबर छब्बीस बटे दो, तो x बराबर तेरह, क्योंकि दो कम दो, दो तीन छः, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये माइनस वाली संख्या है और माइनस देखो यहाँ पे लिखा गया है ना धनात्मक पूर्णांक, ये आ गई ऋणात्मक, इसको तो निगलेक्ट कर देंगे, अलग करो, अब ये रहेगा उत्तर, यानी कि पहली संख्या क्या हो जाएगी, पहली संख्या यानी x बराबर, x का मान कितना है तेरह, हमने पहली संख्या को x ही माना था, और यहाँ पे दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या बराबर, दूसरी संख्या क्या है x प्लस एक, अब x का मान कितना है तेरह और प्लस एक बराबर चौदह, यानी पहली संख्या तेरह और दूसरी संख्या चौदह, ठीक है। तो इसको आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बताएंगे आपको पांचवा प्रश्न। पर आप देख पा रहे होंगे आपका जो पांचवा सवाल है वो लग चुका है। ये भी जो सवाल है बहुत ही ज़्यादा सरल है, आपके पेपर में देखने को मिलता रहता है, बकाया आपको इस तरीके से सिखा देंगे, आप कहेंगे इतना सरल था सर, तो भाई साहब सरल तो है ही है, समझे। फिर क्या लिखा हुआ है हल, ये लिखा है हल। तो देखो अपन सवाल पढ़ते हैं। लिखा हुआ है एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है, यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर का हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। अब आएगा मज़ा, क्यों आएगा? यहाँ पे अब आया समकोण त्रिभुज, और समकोण त्रिभुज आया है तो लगेगी पाइथागोरस प्रमेय, जिसमें आता है अपन को बहुत ही ज़्यादा आनंद। तो लगाते हैं। सबसे पहले आपको एक समकोण त्रिभुज इस प्रकार से बना लेना है, ये बना लिया अपन ने, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कहा गया है, एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई उसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है। आधार ये होता है, ऊंचाई यानी कि ये लंब है और ये आपका कर्ण है, ठीक है। अब जो आपका कह रहा है कि जो आपके आधार से, क्या कह रहा है, जो ऊंचाई है उसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है। अब आधार कुछ है नहीं है तो एक्स मान लो, और जो आपका ऊंचाई है वो आधार से सात सेंटीमीटर कम है, यानी कि आधार से यानी एक्स से सात कम कर दो आपकी जो ऊंचाई यानी कि लंब, यानी आधार से ऊंचाई सात सेंटीमीटर कम है, तो कम है तो घटाएंगे जब तो पता चलेगा। और कर्ण आपको दे दिया है कितना है, तेरह है, वो दिया भाई साहब तेरह सेंटीमीटर। मैंने अपने मन से कुछ भी नहीं किया है। इसके बाद आप क्या लिखेंगे, माना की, क्या लिखेंगे, माना की, माना की समकोण, यहाँ पे देखो नब्बे अंश रहता है, कोण बनता है नब्बे अंश का। माना की समकोण, समकोण त्रिभुज का आधार बराबर x, ठीक है, ये अपन ने केवल माना है। और तथा समकोण, समकोण त्रिभुज की ऊंचाई, ऊंचाई का मतलब क्या कहलाता है, लंब, तो यहाँ पर लिख देंगे लंब। कितना अपन का आया है, एक्स माइनस सात। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, चूंकि हम जानते हैं, हम जानते हैं कि क्या जानते हैं आप, पाइथागोरस प्रमेय, तो यहाँ पर लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से। अब पाइथागोरस प्रमेय क्या कहलाती है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, ठीक है। और यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, जो आपका कर्ण है वो भी लिख लीजिए, तेरह सेंटीमीटर दिया है, तो यहाँ पर लिख लेंगे अलग से कर्ण बराबर, ठीक है, क्या लिख लेंगे, कर्ण बराबर तेरह सेंटीमीटर। अब अब यहाँ पे अपन हल कर देंगे। अब यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार, ठीक है। अब प्रश्न अनुसार क्या होगा, पाइथागोरस प्रमेय क्या है, कर्ण का वर्ग। अब कर्ण का वर्ग क्या होता है, यानी तेरह का सेंटीमीटर, कर्ण क्या दिया गया है, तेरह सेंटीमीटर, यानी तेरह का वर्ग बराबर लंब का वर्ग, लंब यानी कि ऊंचाई, ऊंचाई अपन को कितनी दी गई है, एक्स माइनस सात, यानी एक्स माइनस सात का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, आधार कितना दिया गया, एक्स, तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, इतना सिंपल है। अब इसके बाद तेरह का वर्ग कितना होता है, एक सौ उनहत्तर बराबर, इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर सूत्र से खोल दो तो क्या होता है, A square plus B square, देखो सात का वर्ग करोगे उनचास आएगा, माइनस टू ए बी यानी कि चौदह एक्स प्लस यहाँ पे क्या रहेगा, एक्स स्क्वायर। फिर इसके बाद क्या हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर बराबर एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर कितने हो जाएंगे, टू एक्स स्क्वायर, फिर क्या है माइनस चौदह एक्स, फिर क्या है प्लस उनचास। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अपन इसको ऐसा लिख सकते हैं, कोई को इसमें दिक्कत है ये बताओ मुझे आप। एक सौ उनहत्तर को बराबर के साइड ले आए तो माइनस का हो गया, तो क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स और एक सौ उनहत्तर में से उनचास चला जाएगा तो कितना बचेगा, एक सौ बीस बचेगा, ठीक है, माइनस का। ये आपका द्विघात समीकरण बन गया। अब हमें गुणनखंड और करना है, तो कैसे करेंगे गुणनखंड, अब देखेंगे अपन गुणनखंड कैसे करेंगे। दो का गुणा करेंगे एक सौ बीस में तो कितना होता है, दो सौ चालीस आएगा, ठीक है, कितना आएगा, दो सौ चालीस आएगा। अब हमें ऐसी दो संख्याएं ढूंढना है, उनका अगर हम आपस में गुणा कर दें तो दो सौ चालीस आ जाए, यानी कि और घटाने से चौदह आ जाए। ऐसी दो संख्या ढूंढना है, उनको अगर हम आपस में गुणा कर दें, गुणा कर दें तो कितना आ जाए, दो सौ चालीस, और घटा दें तो चौदह आ जाए, घटा दें तो चौदह आ जाए। तो बिल्कुल सिंपल तरीका है, इसका गुणनखंड कर दीजिए। दो कम दो, दो दूनी चार, जीरो, दो छक्का बारह, यहाँ पे साठ हो जाएगा, दो तीन छः तीस हो जाएगा। इसके बाद दो से फिर काटोगे, दो कम दो, दो पंचे दस, फिर तीन से काटोगे, तीन पाँच पंद्रह, पाँच कम पाँच।
घटाने से चौदह चाहिए भाई साहब, अब कैसे आएगा ये आपको अपना दिमाग लगाना है। अगर हम दिमाग लगाएं कैसे, पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह दूनी तीस और दो दूनी चार और चार दूनी आठ, आठ घटाएंगे तो सात बार चौदह नहीं आएगा जीवन में, ठीक है। इसके बाद और दूसरी ट्रिक बिठाओ भाई साहब, आप अपने मन से भी लगाइए, सब मुझसे लगाएंगे ठीक है। इसके बाद अपन अगर दूसरी ट्रिक बिठा रहे हैं तो देखो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, ठीक है, सोलह हो गया और सोलह में से पंद्रह, ये भी अपनी ट्रिक फेल हो गई। अब क्या करें कि तीन दूनी छः और छः दूनी बारह और बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, ठीक है, ये भी अपनी फेल है भाई साहब, ठीक है। इसके बाद क्या कर सकते हैं, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस और चौबीस और पाँच दूनी दस, घटाएंगे तो क्या आएगा चार एक, ये सही है अपना, है ना। ये अपना क्या है चौबीस और दस हो जाएगा, चौबीस और दस, चौबीस और दस, चौदह को क्या लिख सकते हैं चौबीस माइनस दस, तो क्या आ जाएगा चौदह आ जाएगा, एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। इसको मिटा दीजिए, अब इसका कोई काम नहीं, ये आपको ट्रिक लगाना है अपने मन से, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे इस ट्रिक को, बहुत बढ़िया है। तो क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस चौबीस एक्स और प्लस हो जाएगा माइनस माइनस तो दस एक्स हो जाएगा और माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे अपन पेयर बनाएंगे, ये कॉमन ले लेंगे तो कॉमन क्या आएगा टू एक्स आएगा, तो क्या बचेगा एक्स माइनस चौदह बचेगा, ठीक है। इसके बाद क्या होगा प्लस क्या आएगा कॉमन, यहाँ पे, यहाँ पे आपका कॉमन आ जाएगा दस, तो अंदर क्या बचेगा एक्स माइनस क्या बचेगा दस कम दस, यहाँ पे दो दस दूनी बीस, कहीं पे गलत हो गया क्या भाई साहब, दो कम दो, हाँ यहाँ पे भाई साहब चौदह नहीं आना दो आना, क्योंकि दो कम दो, दो दूनी चार, बारह आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी सेम आ गई, यानी कि आपका ये सवाल पूरा सही है, यहाँ तक अपन ने जितना भी किया पूरा सही है। तो क्या लिख देंगे अपन, यहाँ पे जो सेम है वो एक बार लिखा जाता है इस प्रकार से, जो फिर ये है आपका टू एक्स प्लस दस बराबर जीरो लगा दो। कैमरामैन से पूछेंगे यहाँ पर कर दे रहे हैं या नीचे दिख जाएगा कि नहीं दिख जाएगा, यहाँ तक, यहाँ तक दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है ना, ये पूछ लेते हैं, दिख रहा है ना बिल्कुल हाँ। तो अब स्टार्ट करते हैं, तो क्या लिखेंगे, यदि, यदि लगाएंगे x माइनस बारह बराबर जीरो तो x बराबर बारह, ठीक है, ये आपका पहला उत्तर हो जाएगा। ये हो जाएगा यदि लगा के टू एक्स प्लस दस बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर माइनस दस, एक्स बराबर माइनस दस बटे दो, तो क्या आएगा x बराबर माइनस पाँच। तो देखो कभी भी भुजा माइनस की होती नहीं है, ये अपन निगलेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर आई x को अपन ने क्या माना था आधार, यानी कि आधार क्या हो जाएगा आधार x बराबर यानी कि बारह, और ऊंचाई अपन को ज्ञात करनी थी तो ऊंचाई क्या हो जाएगी, यहाँ पर अपन ऊंचाई भी लिख देंगे। तो ऊंचाई क्या है x माइनस सात, यानी कि बारह माइनस सात, तो क्या आएगा बारह में सात जाएगा आठ नौ दस ग्यारह बारह, पाँच आएगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आधार यानी बारह, बारह और पाँच यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। तो इसको आप लिख लीजिए, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अब बताएंगे आपको छठवां प्रश्न। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छठवां सवाल लग चुका है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर साल रिपीट होता है भाई साहब। तो वीडियो को ध्यान से देखना, ऐसा देखना कि आप दूसरों को समझा पाओ। और ये सवाल जितना कठिन है ना, हम आपको इस तरीके से समझाएंगे बहुत ही ज़्यादा सरल हो जाएगा। तो पढ़ते हैं और आपको समझाते हैं। लिखा हुआ है, एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग के निर्माण की लागत उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दुगने से तीन अधिक थी। अब ये लाइन बहुत ज़्यादा कठिन है लेकिन है सरल, समझाएंगे तब आपको समझ में आएगा। यदि उस दिन की कुल निर्माण की लागत रुपए नब्बे थी तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात कीजिए। देखो हम आपको एक राउंड फिगर बताते हैं, सवाल क्या कह रहा है आपके साथ, यानी कि वो चीख चीख कर क्या कह रहा है वो आप सुनिए। जैसे आपके पिताजी हैं, क्या है पिताजी हैं, उनकी एक फैक्ट्री है, ठीक है, या मान लो अंबानी हो गए, अडानी हो गए, कोई भी बड़ा आदमी होता है फैक्ट्री चला रहा है, ठीक है। जैसे मान लो आप जो है एक दिन में आपके पिताजी 200 बर्तन बनाते हैं और एक खिलौने का मूल्य चार रुपए है, और हम आपसे कहते हैं कि बताओ कि खिलौने का 200 खिलौने का मूल्य कितना होगा, यानी 200 बर्तनों की जो मूल्य है वो कितने रुपए होगा। तो आप क्या करते हैं, गुणा कर देंगे मूल्य से और जितने खिलौने तो निकल आएगा। तो यहाँ पर उसने मूल्य तो दे दिया है, यानी कि लागत जो टोटल है वो तो उसने दे दिया है, लेकिन उसने ना आपको खिलौने दिया है और ना उसने मूल्य दिया है, घुमा फिरा के दे दिया है। तो देखो आपको क्या करना है, वही चीज़ यहाँ पे, ये दोनों चीज़ अपन को ज्ञात करना है यहाँ पे, और ये चीज़ आपको मानना पड़ेगा। जब ज्ञात होती है, पहले हमने ये आपको बता चुके हैं, जो चीज़ भी हमें ज्ञात करना है उसे हमें मानना पड़ता है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हल, क्या लिखेंगे, हल डालेंगे। यहाँ पर हम क्या डाल लेते हैं, हल डाल लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे माना कि, माना कि, माना कि एक दिन में बर्तनों की संख्या, अब हमें पता तो है नहीं, तो हम क्या मानेंगे, एक्स मानेंगे, क्योंकि पिताजी के आपके पास 200 खिलौने आपको पता थे, लेकिन यहाँ पे थोड़ी ना पता, तो हम एक्स मानेंगे। और फिर क्या लिखेंगे, तथा, फिर क्या लिखेंगे, तथा प्रत्येक खिलौने, ये बर्तन है भाई मेरे, है ना, बर्तन यानी कि बर्तनों की संख्या, प्रत्येक बर्तनों, प्रत्येक बर्तनों का मूल्य है ना, मूल्य यानी कि लागत, क्या है, लागत। अब देखो मेरी बात आप यहाँ पे समझो क्या होगी। लिखा हुआ है एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक, क्या लिखा है, प्रत्येक प्रत्येक नग के निर्माण की लागत, यानी कि लागत उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या, यानी कि उस दिन ये है, यही तो कह रहा है कि उस दिन निर्माण के बर्तनों की संख्या कितनी है, एक्स है। क्या कह रहा है, बर्तनों की बर्तनों की संख्या के दो गुने से, यानी कि बर्तनों की संख्या के दो गुना करना है आपको। क्या करना है, दोगुना कर दिया। अब ये है आपके उस दिन बर्तनों की संख्या, इसको करना पहले दोगुना तो टू एक्स करेंगे, दो का गुणा करेंगे तब तो दोगुना होगा। फिर दोगुने से तीन अधिक, यानी कि वो कह रहा है कि तीन अधिक कर दो, तो तीन अपन ने अधिक कर दिया, तो क्या है, अधिक थी। तो वही चीज लिखी हुई है कि देखो क्या कहा है उसने, लागत क्या होगी प्रत्येक मूल्य, यानी कि प्रत्येक बर्तनों की जो लागत है वो क्या होगी। उसने ये कहा है कि उस दिन निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या यानी एक्स, अगर हम उनका दोगुना कर दें यानी टू एक्स हो जाएगा, एक्स को दोगुना करेंगे टू एक्स होगा ना, दोगुने से तीन अधिक, तो अधिक का मतलब क्या है, प्लस करना पड़ेगा, तीन अपन ने जोड़ दिया, तो ये आपका मूल्य निकल आया। अब आपको क्या कहा गया है, प्रश्न अनुसार, क्या लिखेंगे यहाँ पर, प्रश्न अनुसार। अब प्रश्न अनुसार क्या कहा गया है वो देखो आप, लिखा गया है यदि उस दिन उस दिन की कुल निर्माण लागत रुपए नब्बे थी, यानी कि आपको क्या लिखना है, उस दिन उस दिन कुल निर्माण लागत कितनी है, नब्बे है। तो अब देखो, अब हमने क्या बताया था, आप मूल्य कब निकाल सकते हैं, जब आपको खिलौनों की संख्या पता हो, यानी कि बर्तनों की संख्या पता हो और आपको मूल्य पता हो। मूल्य ये रहा, इन दोनों का गुणा कर देंगे तो आपको क्या निकल आएगा, यानी कितने रुपए का वो सामान होगा, तो वो आपको ऑलरेडी दे दिया गया है, कितना है नब्बे, तो इनका अपन गुणा कर देंगे। तो गुणा करेंगे तो क्या आएगा देखिए, जब x का टू एक्स में करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर जब x का थ्री एक्स के साथ करेंगे तो थ्री एक्स हो जाएगा, बराबर नब्बे है ये। अब क्या करेंगे, two x square plus three x, नब्बे को इस साइड लाएंगे माइनस का हो जाएगा, बराबर जीरो। ये आपका गुणनखंड आ चुका है, यहाँ तक आप उत्तर छोड़ देंगे तब भी आपको एक दो नंबर मिल जाएंगे। अब आपको क्या करना है, इस गुणनखंड को हल करना है, एक्स के दो मान आएंगे वही आपके यहाँ पे उत्तर होंगे, कैसे वो आप यहाँ पे समझेंगे। यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हल कर लेते हैं। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, two x square plus three x minus नब्बे बराबर जीरो। अब देखो सबसे पहले क्या किया जाता है, इनका गुणा करेंगे तो क्या आएगा, नब्बे दूनी कितना होता है, कितना होता है, नौ दूनी अठारह, एक सौ अस्सी होगा ना। नब्बे का गुणा जब आप दो से करेंगे तो जीरो, नौ दूनी अठारह, एक सौ अस्सी होगा, है ना। तो यहाँ पर आपको देखो ऐसी दो संख्याओं को ढूंढना है और अगर उनका आपस में हम गुणा कर दें तो एक सौ अस्सी आ जाए और घटा दें तो तीन आ जाए, तो कैसे होगा वो देखो आप, इसका अपन फैक्टर करेंगे तो दो नाम अठारह जीरो हो जाएगा, दो चौको आठ, दो पंचे दस, फिर तीन से कट जाएगा ये, तीन कम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह, पाँच कम पाँच, घटाने से तीन चाहिए, कैसे होगा वो देखो आप, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, और तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, अगर हम पंद्रह में से बारह घटा देंगे तो तीन आ जाएगा और पंद्रह का गुणा बारह से कर देंगे तो एक सौ अस्सी आ जाएगा, करके देख लेना। यानी पंद्रह और बारह वो दो संख्याएं आपको मिल चुकी हैं, पंद्रह और बारह क्या है, पंद्रह और बारह, तो तीन की जगह के लिखेंगे पंद्रह माइनस क्या लिखेंगे बारह, पंद्रह माइनस बारह, इनको घटाएंगे तो तीन मिल जाएगा आपको। फिर क्या है आपका x माइनस नब्बे बराबर जीरो। अब आप क्या करेंगे, थोड़ा हल कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, पंद्रह एक्स माइनस बारह एक्स माइनस नब्बे बराबर जीरो। अब देखो ये चीज़ बन चुकी है, अब अपन कॉमन लेंगे तो इसका कॉमन लेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स कॉमन बस आएगा, तो यहाँ पे बचेगा टू एक्स प्लस पंद्रह बचेगा, ठीक है, ये चीज़ बचेगा। अब यहाँ पर क्या कॉमन आएगा, माइनस, क्या लेंगे माइनस, तो यहाँ पर आपका क्या आएगा कॉमन, छः आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, छः कॉमन आ जाएगा, तो छः दूनी बारह हो जाएगा, छः दूनी बारह, दो एक्स है तो एक्स, अब क्या हो जाएगा, छः कम छः हो जाएगा और तीन बचेगा तीस हो जाएगा, छः पंचे तीस, ठीक है, बराबर जीरो। अब ये दोनों चीज़ सेम आई होंगी, देखो यहाँ पे प्लस आएगा, क्या आएगा, प्लस आएगा, क्यों प्लस आएगा, देखो जब आप मा-, माइनस नब्बे का माइनस छः से भाग लगा रहे हैं ना, ठीक है, माइनस से माइनस कट गया और छः कम छः और छः कम छः, छः पंचे तीस, ठीक है, तो प्लस का पंद्रह आएगा क्योंकि माइनस से माइनस कट चुका है। यहाँ पर देखेंगे ये दोनों चीज़ सेम आ गई, यानी कि आपका पूरा सवाल सही है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो आपको एक जो सेम है वो एक बार लिख लेना है इस प्रकार से, और जो फिर जो बाहर की है इस प्रकार से वो लिख लेना है, एक्स माइनस छः बराबर जीरो, ठीक है। इसके बाद यदि लगा लो, क्या है, यदि टू एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो तो टू एक्स बराबर माइनस पंद्रह, तो एक्स बराबर माइनस पंद्रह बटे दो। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये निगलेक्ट हो गया है, माइनस में कोई भी जो बर्तन है, क्या आप कहेंगे कि माइनस में पंद्रह बर्तन है, ये सब निगलेक्ट है। अब यहाँ पर इसमें लिखेंगे यदि x माइनस छः बराबर जीरो तो x बराबर छः, ये होगा आपका उत्तर, ठीक है। यानी कि आप देखेंगे आपन ने क्या माना था कि एक दिन में बर्तनों की संख्या क्या होगी, तो एक दिन में कितनी बर्तन बन रहे हैं, बर्तन एक दिन में बर्तन बनेंगे कितने, बर्तनों की संख्या, बर्तनों की संख्या, बर्तनों की संख्या कितनी होगी, छः, ठीक है। मूल्य कितना होगा, अपन को टू एक्स प्लस थ्री करना है, ठीक है। बर्तनों क्या मानेंगे, बर्तनों का, बर्तनों की लागत, ठीक है, बर्तनों की लागत यहाँ पर आप देखिए क्या है, टू एक्स प्लस थ्री, तो टू एक्स का मान क्या है, छः प्लस थ्री, देखो यहाँ पर इस प्रकार से लिखना है, एक्स हो जाएगा यहाँ पे प्लस थ्री, तो छः दूनी बारह प्लस तीन यानी पंद्रह, ठीक है। यानी कि छः, छः बर्तन है और एक बर्तन का मूल्य कितना है, पंद्रह है। तो इसका आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चार दशमलव तीन में, जब तक के लिए बाय।